आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। बेटा सर आप YouTube पे नहीं आ रहे हैं, आप थोड़ा सा ऑफ हो गए हैं, YouTube के आपके लेक्चर्स कम हो गए हैं। आ जाओ, जैसा एक महीने पहले था ना, वापस ऐसे ही हो गया है। जबरदस्त स्टैटिक लेक्चर्स, शानदार कंटेंट, मैं डेली कम से कम पांच से छह लेक्चर्स करने वाला हूं, तो मजा आने वाली है। दोबारा मैं YouTube पे एक्टिव हो गया हूं। कोर्स वर्क है, लेकिन मुझे लगा कि YouTube पे भी एक्टिव होना बहुत ज्यादा जरूरी है। प्लस हमारे कोर्सेज आपने लिए कि नहीं, आज लास्ट डेट है, तो आज आप कोर्सेज अवेल करिए, बहुत ज्यादा फायदा होगा। बैंकिंग के शानदार कोर्सेज, हजार, तेरह सौ, पांच पांच सौ, छह छह सौ में कोर्सेज हैं। बहुत ही कम आपसे अमाउंट ले रहा हूं, उतने की सस्टेन कर सके। डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है, ऐप डाउनलोड करिए और जाइए। चलो, और जिन्होंने बैंक का कोर्स परचेज किया उनका शेड्यूल मैंने दे दिया है। चैनल को सबसे पहले आप सब्सक्राइब करें। यार ग्रोथ रुक गई है एकदम। कहां मैंने सोचा था जुलाई तक वन मिलियन हो जाएंगे, अभी भी हो सकते हैं, सब आप पे डिपेंड करता है। पचास परसेंट लोग सब्सक्राइब नहीं करते, तो ऐसा ना करो यार, करो सब्सक्राइब। इंस्टा पे फॉलो करो मुझे, टेलीग्राम पे आओ। तो भैया फ्रांस के जो राष्ट्रपति हैं emmanuel macron, उनको बहुत तेज झन्नाटेदार थप्पड़ मार दिया है। हालांकि emmanuel macron के साथ कोई ये नई बात नहीं है, emmanuel macron के साथ ये सारी चीजें होती रही हैं, ठीक है। 2016 में जब ये इकोनॉमी मिनिस्टर थे तो इनके ऊपर अंडे फेंके गए थे। जो लेफ्ट ट्रेड यूनियनिस्ट थे ना, लेबर रिफॉर्म चाह रहे थे, ये लाए नहीं, और 2016 में इनके ऊपर अंडे फेंके गए और अब ये हो गया। तो ये ना, क्योंकि बहुत लिबरल है ना, ये राइट्स को भाते हैं ना ये लेफ्ट को भाते हैं, इसीलिए इनका साथ ऐसा होता है। अब 28 साल का लड़का है ये डैमियन तारेल, जिसने macron को चांटा मारा है। अब आप एक बात बताइए कि 28 साल का लड़का है, इसका पूरा ब्रेन वॉश्ड है। YouTube चैनल्स पे जब इन्वेस्टिगेशन की तो पता चला कि इसने फार राइटिस्ट के, ठीक है, मेडिवियल सॉर्ट्समैन का ये फैन था, जो मिडिल एजेस थी, जो लड़ते थे अपने कल्चर को बचाने के लिए। तो YouTube चैनल्स में इसने फार राइट को सब्सक्राइब करके रखा हुआ था, मतलब एक तरीके से इसका पूरा का पूरा ब्रेन वॉश्ड। और ऐसे ही मैनुअल emmanuel macron जा रहे थे, क्राउड से मिल रहे थे, सबसे मिल रहे थे, एकदम सही आया, खाकी टी शर्ट पहना था, मार दिया थप्पड़। अब आपने प्रेसिडेंट को थप्पड़ मारा है तो छोड़े तो जाओगे नहीं आप। आप ये समझिए कि तीन साल की सजा है, कम है वैसे ही, और पैंतालीस हजार यूरो का फाइन है, पचपन हजार डॉलर, लाखों लाखों का, करोड़ों का, ठीक है। तो पैंडेमिक के बाद macron टूर पे निकले थे। अब प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होने वाले हैं दोस्तों, एक साल के अंदर ही अंदर होंगे। सब कुछ बढ़िया था। प्रेसिडेंट जब देखिए, प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर्स आपको पता है क्राउड से मिलता है, तो हम ये देखते हैं कि तारेल ने खाकी टी शर्ट पहनी थी और वो आया, उसने थप्पड़ मार दिया और वो बोलने लगा डाउन विथ मैक्रोनिया, मोंजो सेन जेनेस। ये फ्रेंच आर्मी का बैटल क्राई है जब देश एक मोनार्की था, जब देश राजा महाराजाओं के पास था, तब ये स्लोगन्स दिए जाते थे। इसका मतलब ये इतिहास से हद से ज्यादा प्रभावित है, और वो भी खतरनाक इतिहास से, क्योंकि फ्रेंच रेवोल्यूशन से ही तो भैया डेमोक्रेसी आई। फ्रेंच रेवोल्यूशन ने सारे डायनेमिक्स चेंज कर दिए यार, एक के बाद एक सत्ताएं गिरी हैं। तो ये जो इन्वेस्टिगेशन था इसमें ये बताया गया कि तारिल जो है उसका ब्रेन वॉश्ड है, अजीब इंसान है, गीकी है, गेमर है और वो खोया हुआ है। मार्शल आर्ट्स भी आता है, historical European martial arts practice करता है और ट्रेडिशनल स्वॉर्ड्समैनशिप। macron ने क्या बोला है, मुझे कोई भी डर नहीं है, मैं लोगों के लिए काम करता रहूंगा। ये जब हुआ तो उसके बाद macron ने अपना आपा नहीं खोया, तुरंत उन्होंने अपने आप को संभाला और जो इवेंट था उसको पूरा किया, सबसे हाथ मिलाते गए। macron ने बोला कि एक आइसोलेटेड इवेंट था और ये स्टूपिडिटी है, ये बेवकूफी है, ऐसा कौन करता है भाई। तो इस तरीके का वॉयलेंस, मतलब ये एक बहुत बड़ा मैसेज है, आप समझ रहे हैं। सरकार के जो स्पोक्स पर्सन हैं उन्होंने तो यही बोला है कि प्रेसिडेंट क्राउड से मिलते रहेंगे और ट्रिप्स कंटिन्यू रहेंगी, फ्रेंच पब्लिक से कांटेक्ट में रहेंगे, लेकिन लोगों को थोड़ा सा एहतियात बरतना चाहिए, इस तरीके की हरकतें दुख पहुंचाती हैं। तो भैया फ्रांस के प्रेसिडेंट को पड़ा है थप्पड़, <laughs> देश के सबसे ताकतवर इंसान को। अच्छा ही, अच्छी बात नहीं है वैसे। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। Siddhant Agnihotri साइनिंग।